Top 5 Best Laptop for All Categories तो यार in 2021 में अगर आप All Categories की recording जो है वो laptop लेना चाहते हो ये वीडियो में specially आपके लिए करणों तो start करते हैं बात करते हैं number 5 की number 5 की बात करो number 5 पर यार मैंने रखा HP 14 को अगर इस laptop की बात करूं आपके लिए बहुत अगड़ा laptop होने वाला है बात करते हैं इसके specification की तो सबसे पहले ये दो colors में देखने को मिलता है silver color and black color में black color में ज़्यादा suit करता है and आपको display quality की बात करता है आपको 16 refresh rate के साथ इसकी display देखने को मिल जागे जो की average है आप इतना भी expect नहीं कर सकते 40,000 के बिदर में कि आपको display quality बहुत धगड़ी मिलेगी उसके बाद हम बात करें इसमें आपको i3 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ भी देखने को मिल जागे 11th generation के साथ भी देखने को मिल जागे तो आप देख लेना अगर आपने 10th generation के और जाना है उसका price थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा अगर आपने 11th generation के और जाना है उसका price थोड़ा से increase हो जेगा ठीक है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है अपको 16GB तक कर सकते हो प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाती जो की प्लस पॉइंट आ जाता है graphic card की बात करूँ आपको integrated graphic card मिल जाता है operating system की बात करूँ आपको window 10 मिल जाते प्लस आपको MS Office मिल जाता है 2019 बेंटरी की बात करूँ आपको 7 hours का battery backup पर वाइड कर देता है price की बातों को 40500 के budget में HP forwarding देखने को मिल जाएगा तो यहार main specification मैं आपक 14 के तो प्लस मैं आपको कहा देना जाता हूँ अगर आपको buying link चाहिए मैंने description box में दिये हूँ है मैंने और भी आपको जो laptop है वो बहुत suggest की है तो description box को एक पर आप चागूड कर लेना आपके लिए plus point होने बाला है अब आगी बात करते है number four की number four की बात करो number four पर यार मैंन आपको ज्यादा ही लोड़ीड फाइल पर काम करना पड़ता है ज्यादी ही typing करनी पड़ती है आपके लिए ये laptop perfect deal हो सकता है प्लस इसके स्पैसिफिकेशन बहुत है मैं आपको स्पैसिफिकेशन बता देता हूँ आपको पता चल जाएगा तो है मैं नोट बूप लिंग के स्पैसिफिकेशन की बात करूं दिस्प्ले से स्टार्ट करतें ठीक है आपको 40-inch Full HD plus display इंटी एंटी फ्लेट डिस्प्ले पर साथ की बात करूं इसमें आपको आइफाउब टैंटर जनरेशन के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8 GB RAM मिल जाती प्रस आपको 512 GB SSD दीखने क मिलेगा उपरेणी की बातों को विंटो रús को को यह देखने को मिल जाएंगी तो यह मैंन स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता दिये अभी मैं उसके प्लस प्लंट की भी बात करते हूं अभी मैं सबसे पहले बात करते हैं सबसे पहले इसका जो बेंटरी backup है आपको वो बहुत तगड़ा मिल जाता आपको 10 hours का battery backup प्रवाइड कर देता ये laptop जो कि किसी और laptop में आपको नहीं देखने को मिलेगा प्लस इसके display quality भी बहुत तगड़ी मिल जाती है as comparison किया जा मैं जो भी आपको laptop बता रहा हूँ उसके बाद हम इसके minus point की अभी बात करत करने का option मिलता तो यार मैं इसको number one पर या number two पर ही रखने वाला था because laptop पूरा loaded है अभी आगे बात करते है number three की number three की बात को number three पर यार मैंने रखा लिनोव वो आइडियापट स्लिम 3i को अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले भी अगर आपका budget कम है आपके लिए बहुत सही होने वाला है आपको 37,000 के budget में ये laptop देखने को मिल जाता है so that's why मैं इसको number three पर रखा because budget बहुत है उसके साथ साथ specification बहुत तगड़े मिल जाते है प्लस इसके साथ आपको Lenovo bag भी देखने को मिल जाता है जो कि laptop bag है अगर उसके में budget देखने को मिलता है तो यार laptop का price हो जात है यह आप पर है आप offer को लेते हो के नहीं लेते है ठीक है अगर आप offer को ले लेते हो आपको 5% जो है मतलो 5000 का discount देखने को मिल जागा जो कि आपके लिए सच में plus point आ जाता है अब भी बात करते हैं इसके main specification की मैं आपको बता देता हूं कि इसमें आपको क्या देखने को मिल है कि processor की बातों को i3 देखने को मिलेगा आप 10th generation की और भी जा सकतो आपको 11th generation की और भी जा सकतो आप देख ले ना जो भी आपको processor चाहिए आप जा सकतो लेकिन 11th generation latest processor है अगर आप उसके और चल जाते हो आपके लिए ही good deal होने वाली है storage की बात करूं आपको 8GB RAM में जाते ह आपको upgrade कर सकतो 12GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को में लगी graphic card की बात करूं आपको integrative graphic card में जाता operating system की बात को आपको MS Office देखने को में लेगा 2019 वर्जन बैंटरी की बात करूं आपको 7 hours का battery backup प्रवाइड कर देता price की बात करूं मैंने आपको पहले भी बता दिया कि आपको चाहते हो आप सभी के लिए perfect deal हो जागी आपके लिए आगे बात करते है नंबर टू की बात करूं नबर टू पर यार मैंने रखिया Asus VivoBook Ultra 15 को गर इस laptop की बात करो सबसे पहले इसके color वगर आप बहुत प्यार या प्लस यार slim and stylish design आपको देखने को मिल जाता है आपको design look व बहुत अगरे इसके price range की बात करूं आपको 41,000 के बजर में ये laptop देखने को मिल जाता है मैं आपको दिल से recommend करना जाता हूँ अगर आपने अभी तक नहीं चागुड गया था Asus VivoBook Ultra 15 को एक बार आप इसको चागुड जरूर करना and ये 2020 model है तो आप देख लेना link मैंने provide किय अगर कर सकते हैं डिस्प्ले की बात करूं आपको 15.6 inch full HD display मिल जादे जो की 16 refresh rate के साथ आती है आप और 60 की बात करूं आपको i3 11th generation के साथ मेलेगा storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है अपर grade आप कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात करूं आप integrated graphic card मिल जाता है उपर इस तने की बातों को window time मिल जाती है प्रस आपको MS office भी मिल जागा 2019 version बैटरी की बात करूं आपको 6-7 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है प्राइस की बात करूं इसका प्राइस प्राइस आपको 41,000 के budget में Asus VivoBook Ultra 15 देखने को मिल जाएगी तो यहर मे थोड़ा सा भी increase हो जाता है तो बही मैं आपको recommend करना जाता हूं आपके लिए बहुत तगड़ी laptop जो होने बाली है आपको 45,000 के budget में specification के according पूरी loaded में जाते हो तो बही अगर आपने वीडियो एक्टिंग करनी है उसके बाद अगर आप नॉर्मल साइडिंग पे gaming करना जाते हो को heavy software यूज करना जाते हो अगर आप graphic designing करना जाते हो programming करना जाते हो coding करना जाते हो and in 2021 में आप budget friendly जो है वो laptop लेना जाते हो तो आपके लिए बहुत good deal हो जागी मैं आपको कहाना जाता हूं भी अगर आप extra pay कर सकते हो तो थोड़ा सा कर ले ना because आपको specification बहुत तगड़े मिल आते हैं अभी बात करते हैं इसके में specification की तो display की बातों को फॉर इनिच फॉल एस्टी प्लस दिस्प्ले मिल जाती जो कि IPS पैनल डेस्प्ले प्रसाइसर की बातों को आई फाइव टैंटर जेशन के साथ मिलता है storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते है expandable आप कर सकते हो प्लस आपको 45,000 के budget में ये specification के साथ इससर इसपायर 5 देखनी को मिल जाएगा तो यार main specification मैं आपको बता दिया प्लस मैं आपको फिर से repeat कर देना चाहता हूँ बैस सभी के link मैंने provide की हूँ है description box में देखनी को मिल जाएंगे अभी बात करते हैं अगर आपको फिर 45,000 हो जाता है इस budget range मे इससर इसपायर आपके लिए best deal हो सकता है अगर आपका budget 41 हो जना है उसके उपर भी नहीं जा सकता है उसके नीचे भी आप नहीं जाना जाते तो असूस विवबुक अल्ट्रा फिफ्टिंग आपके लिए good deal हो सकता है एंड अगर आपका budget या 40,000 से कम है तो जादे पैसे ख क्या रहा जो graphic आपको इतना तगरा नहीं मिलता है इतना भी आपको तगरा नहीं मलता मतलों आपको high five चाहिए अगर आपने gaming करने का तूज विवफिए घाने जाए वापने आपको याजार मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दाना कमेंट कर दना दोस्तों को बेदना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना सॉरि यार, मैं थोड़ा सा पहले भूल रहा था बिकस यार मैं रात के दो बत गए है वीडियो कर रहा हुँ तो नीद भी आ रही है तो सो देट्स भाइज से हो जाता है तो उस चीज़ को एकनोर करते ना तो भी मेलते हैं नाक्स वीडियो मेंने वीडियो के साथ थेंक्यू बो